मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। तो स्वागत है आपके अपने YouTube channel Saraswati super classes में। तो आप लोग कैसे हैं और कैसे चल रही है आप लोगों की बोर्ड एग्जाम तैयारी? I hope कि आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की बोर्ड एग्जाम तैयारी भी ठीक चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्लास 10th विज्ञान यानी कि साइंस के very very most important question मैं आपको बताऊंगा, जो कि बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। यह वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। जो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, रासायनिक अभिक्रिया क्या है, तो इसका डिफिनेशन देख लेंगे। जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर के कोई एक नया उत्पाद बनाते हैं उसे क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया। मैं बहुत ही सिंपल अपने शब्दों में मैं आपको बताने का प्रयास करता हूं। और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और यहाँ पर इसका डिफिनेशन जो है ब-, मैं बहुत छोटा ही बताने का प्रयास करता हूँ ताकि आप लोगों को याद हो जाए, आप लोगों को समझ में आ जाए। ठीक है, यहाँ पर नोट मैं कुछ बताया हूँ, क्या है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को अभिकारक कहते हैं। यानी कि कुछ यहाँ पर रहेगा, फिर प्लस रहेगा, जो एरो का चिन्ह के बाद जो उत्पाद बनेगा उसे तो उत्पाद ही बोलेंगे, कोई एक नया प्रोडक्ट बन गया, ठीक। और ये जो है जिससे मिल कर के बनता है कि ये क्या होता है, अभिकारक होते हैं। यानी कि इसमें यही कहा गया है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को अभिकारक कहते हैं, ये अभिकारक है कहते हैं, तथा उनके फलस्वरूप, इसके फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उसे क्या कहते हैं, उसे उत्पाद कहते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग इसको फिर से देख लीजिए। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को अभिकारक कहते हैं तथा उनके फलस्वरूप जो नया पदार्थ बनता है उन्हें उत्पाद कहते हैं। अगर आप रासायनिक अभिक्रिया का इतना डिफिनेशन लिख देंगे तो आपको बोर्ड एग्जाम में फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो गाइज आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो दूसरा क्वेश्चन हम देखेंगे क्या है, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है। यानी कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है, उत्सर्जन से संबंधित है। ऑप्शन आपको मिलेगा, वह किससे संबंधित है, उत्सर्जन से संबंधित है। तो अगला हम क्वेश्चन देखेंगे क्या है, मनुष्य जो है मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, यानी कि मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कुल कितनी होती है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग इस क्वेश्चन का जो आंसर है आप लोग कमेंट करके बताइए। तो आप लोग तुरंत जाइए, आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। अब यहाँ पर देखते हैं जो हमारा अगला वाला क्वेश्चन क्या है। Very very most important question है दोस्तों, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए। इस वीडियो में आपको जितना भी क्वेश्चन बताया वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए। तो यहाँ पर देखते हैं क्या है, सोडियम को किरोसिन में डुबोकर क्यों रखा जाता है। किरोसिन का अर्थ आप लोग समझ भी गए होंगे, किरोसिन यानी कि होता है मिट्टी का तेल। जो सोडियम होता है उसको मिट्टी के तेल में क्यों डुबो करके रखा जाता है। आपको बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सोडियम को किरोसिन में डुबोकर क्यों रखा जाता है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं क्या है। सोडियम अत्यधिक अभिक्रियाशील धातु है। जो सोडियम है, सोडियम का आप प्रतीक भी जान रहे होंगे, एन ए होता है। क्या होता है? N A. Sodium अत्यधिक अभिक्रियाशील धातु है जो खुले में रखने पर ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर आग उत्पन्न कर सकता है। क्या उत्पन्न कर सकता है? आग उत्पन्न कर सकता है, इसलिए इसे किरोसिन में डुबोकर रखा जाता है। किरोसिन यानी कि मैं आपको बता दिया हूँ मिट्टी का तेल होता है, आप लोग जानते भी होंगे मिट्टी का तेल होता क्या है। तो अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं क्या है, नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है। आपको ऐसे ही बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन आपके सामने दिया जाएगा। नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है, ठीक। अब इसका जो है हम डिफिनेशन देख लेते हैं। आपको करना क्या होगा, आपको सिंपल से आपको हेडिंग डाल देना होगा, उसको थोड़ा डबल लाइन से ऐसे अंडरलाइन खींच देना होगा। आपको मैं यह वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा बहुत जल्द ही कि बोर्ड परीक्षा में कॉपी कैसे लिखें, ठीक। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जो है मैं वीडियो अपलोड करूं या प्रोवाइड करूं तो आप लोगों तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए, ठीक। यहाँ पर देखते हैं नेत्र की समंजन क्षमता, आपको ऐसे सिंपल से हेडिंग डाल देना है। उसके बाद करना क्या है, नेत्र की समंजन क्षमता का जो डिफिनेशन है, परिभाषा है, उसको लिख देना है। नेत्र की फोकस दूरी परिवर्तित करने की क्षमता को समंजन क्षमता कहते हैं। क्या? नेत्र की फोकस दूरी परिवर्तित करने की क्षमता को समंजन क्षमता कहते हैं। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है, रुधिर में एंटीजन एवं एंटीबॉडी कहाँ पाया जाता है? यानी कि जो रुधिर में एंटीजन होता है और एंटीबॉडी होता है वो कहाँ पाया जाता है? तो चलिए इसका डिफिनेशन देख लेते हैं। एंटीजन लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? जो एंटीजन होता है लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। और एंटीबॉडी कहाँ पाया जाता है? प्लाज्मा में पाया जाता है। किसमें? प्लाज्मा में पाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं फिर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।